Welcome back to living with sagar. आज हम लोग वापस आ गए हैं एक नए unboxing के साथ, जो है मिवी का कॉलर क्लासिक। ये नेक बैंड स्टाइल ईयरफोन है जो कुछ ही समय पहले अभी लॉन्च हुआ है और मैंने जस्ट फ्लिपकार्ट से ख़रीदा है। इसको ख़रीदने का मेन रीज़न मेरा था मेड इन इंडिया नहीं था, मेरा था कि ये 24 घंटे की बैटरी बैकअप के साथ आता है। इसको एक बार 30 मिनट चार्ज कर लिया, ये 24 घंटे चलेगा आपका, लिटरली 24 घंटे। और इसको टेस्ट किया है फ्लाइंग बीस्ट ने, उसका वीडियो मैं यहाँ पे दे दूँगा जो व्लॉग में उसने टेस्ट किया है उसमें। और दूसरी बात, ये मेड इन इंडिया भी है, engineered and made in India, not just made in India. इसके सारे स्पेयर पार्ट्स, मतलब इसके छोटे से छोटे चीज़ से लेके नेक बैंड से लेके सब कुछ इंडिया में ही बनता है। ये था मिवी के बारे में कुछ जानकारी। अभी देखते हैं बॉक्स में क्या आता है हमारे लिए और इसका करते हैं थोड़ा सा unboxing. यहाँ पे है हमारे पास कॉलर क्लासिक का box, black and green colour का थीम है और यहाँ पे फ्रंट में आपको मिवी का लोगो मिल जाएगा। उसके नीचे एक कॉलर क्लासिक जो लिखा हुआ है वो, उसके एक साइड पे पुश द लिमिट जो उनका स्लोगन है इस वाले प्रोडक्ट के साथ, और other side engineered made in India जो यहाँ पे थोड़ा फोकस का इश्यू हो रहा है, पर यहाँ पे आपको यस ये वाला मेड इन इंडिया। और पीछे के साइड कुछ की फीचर्स दिए हुए हैं मिवी वालों ने, H D stereo sound, splash and dust proof. ये I P, I P C के अंदर रजिस्टर तो है, बट कितना नंबर है वो मेरे को नहीं पता अभी, मैं review के वक्त आपको बता दूंगा। उसके बाद है लाइट एंड कंफर्टेबल, वो तो हमको पता है, फुल्ली चार्ज हो जाता है thirty five to forty minutes. Again यहाँ पे अगर आपने एक बार इसको फुल्ली चार्ज कर दिया, ये चौबीस घंटे के लिए आपको ऑलमोस्ट चौबीस घंटे आपको देगा अगर आप सत्तर परसेंट वॉल्यूम के साथ इसको सुन रहे हो तो। और सुपर सॉलिड बेस और वो सब हम लोग review में चेक करेंगे। मैग्नेटिक लॉकिंग है इसमें, हाँ मैग्नेटिक लॉकिंग आता है, पर इसमें वो वन प्लस के बुलेट जैसा नहीं है कि अगर आपने लॉक किया तो आपका गाना पॉज या प्ले हो जाएगा, वैसा नहीं है, जस्ट लॉकिंग के लिए है ये चीज़। और माइक जो अभी हर, हर किसी ईयरफोन में आता है, और उसके बाद proudly made in India, yes. यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का एड्रेस दिया हुआ है और कस्टमर केयर का एड्रेस दिया हुआ है, जो आप पॉज करके पढ़ सकते हो। हैदराबाद में है इनका यूनिट वहाँ पे। और इसको ओपन करते मेरे पास कुछ नाइफ वाइफ जैसा है नहीं, तो मैंने यहाँ से ऑलरेडी इसको फाड़ के रखा था पहले से। सो बॉक्स थोड़ा सा यस मैट फिनिश में आता है, मेरे को लगा सा ग्लॉसी है ये, बट देखते हैं इसके अंदर। मेरे को इससे ज़्यादा बॉक्सिंग में उम्मीद नहीं है क्योंकि हज़ार रुपये में तो वो लोग क्या ही दे देंगे।
बॉक्स को रखते हैं थोड़ा सा साइड पे। यहाँ पे ऐसा एकदम थोड़ा सा मैं बोलूँगा ख़राब प्लास्टिक, बट फिर भी आपको समझना होगा ये हज़ार रुपये के हैंड्स फ्री है। पहले टेबल को थोड़ा सा सही कर देते हैं। तो यहाँ पे टेबल सेट हो चुका है। यहाँ पे बेसिकली आपको चार चीज़ें मिलती है बॉक्स के अलावा। यहाँ पे आपको मिल जाएंगे अलग-अलग टाइप के, थोड़े से आपको आपके कान के हिसाब से जो भी सेट हो आप लगा सकते हो। तीन एक लगाए हुए हैं, दो एक्स्ट्रा मिलते हैं। यहाँ पे थोड़े से ये तीन चार पेपर वर्क्स जिस पे मिवी का लोगो है। अगर आप अभी भी बच्चे हो तो इसको लैपटॉप पे लगा सकते हो। और उसके बाद ये वाला वायर मिलता है। I am little bit disappointed कि इसके साथ टाइप सी नहीं मिला, बट मेरे को बार बार खुद को यकीन दिलाना पड़ता है कि ये हज़ार रुपये का हैंड्स फ्री है, सो क्या ही दे देंगे वो लोग। पर अच्छा क्वालिटी का छोटा सा ये है जो भी बोल सकते हो आप चार्जिंग वायर। और उसके बाद ये है हमारे पास मेन ईयरफोन। इसका क्वालिटी फ्रेंकली मैंने सबसे पहले जब पकड़ा तब मेरे को थोड़ा सा ऐसा लगा कि इसको थोड़ा अच्छा और कर सकते थे, बट कोई नहीं। ये entirely made out of plastic है, इसमें कोई भी सिलिकॉन का यूज़ नहीं हुआ है। I thought कि इसका नेक बैंड तो सिलिकॉन का होगा जिससे थोड़ा सा स्वेट में प्रोटेक्शन मिले, बट कोई नहीं, बेटर ही है। और यहाँ पे एक साइड, यहाँ पे एक साइड पे आपको मिल जाते हैं वॉल्यूम अप एंड डाउन और मल्टी फंक्शनल बटन्स, जो थोड़ी देर में मैं चेक करूँगा। यहाँ पे है इसके ड्राइवर्स जिसके ऊपर मिवी की ब्रांडिंग है, जिस पे थोड़े से स्क्रैचेस मेरे को दिख रहे हैं, पर कोई नहीं, देखते हैं इसको एक बार टेस्ट करके देखते हैं। वैसे ऑन हैंड फील्ड काफ़ी अच्छा है, अभी नेक में डाल के भी देखते हैं ये कैसा होगा। यहाँ पे हमने अभी जस्ट किया मिवी के हैंड्स फ्री का unboxing, और मैंने अभी जस्ट वो पहने हुआ है। मैंने अभी ऑलमोस्ट आधा घंटा जैसा स्पेंड किया है इसके ऊपर कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है, ये कितने कंफर्टेबल है। मतलब मैंने आधा घंटा यूज़ किया और मेरे को लिटरली ईयर्स पे कोई स्ट्रेस नहीं पड़ा है कि मेरे को ऐसा लगा हो कि मैं उसका निकाल दूँ या इसको कुछ साइड पे रख दूँ। इसका जो बैंड है, मैंने एक्सपेक्ट किया था कि ये सिलिकॉन का होगा, but no, it's all plastic. But ये ज़रा भी अनकंफर्टेबल नहीं है, जैसे वो चीप प्लास्टिक होता है वो वाला चीप प्लास्टिक नहीं है। और इसका जो वायर है वो भी फ्लैट टाइप वायर है, जो राउंड नॉर्मल जो वायर आता है वैसा नहीं है। तो ये काफ़ी ड्यूरेबल है लॉन्ग टर्म के लिए। और जैसे आप देख पा रहे हो ये काफ़ी कन्वीनियंट भी है और यहाँ पे मैग्नेट फिटिंग भी आती है, तो इससे आपको ये कहीं पे जाएंगे नहीं। ये उतना मैग्नेट उतना टाइट नहीं है और इससे कोई म्यूज़िक प्ले पॉज नहीं होता जैसे वन प्लस में होता है, जैसे जे बी एल में होता है, जैसे कई सारे हैंड्स फ्रीज में होता है। तो और डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू ज़्यादा कुछ है नहीं, दो ड्राइवर दिए गए हैं, ये साइड पूरी प्लेन है, ये साइड पे आपको वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाएंगे अप एंड डाउन और एक मल्टी फंक्शन बटन मिल जाएगा जिससे आप अपने calls pick and play pause कर सकते हो, कॉल पिक एंड ड्रॉप कर सकते हो, वॉट एवर। यहाँ पे आप जैसे देख पा रहे हो आपको तीन बटन मिलेंगे, volume rockers up and down के लिए और मल्टी फंक्शन बटन, जिससे आप बहुत सारे काम कर सकते हो जो बाकी सब हैंड्स फ्री में उतने सारा फंक्शन नहीं होता इस बटन का। इसमें बेसिकली आप वॉल्यूम अप एंड डाउन जो सेल्फ एक्सप्लेनरी है, इसके बाद ये बटन से आप म्यूज़िक को प्ले पॉज कर सकते हो। अगर आपको कोई कॉल आ रहा है तो यहाँ से ही आप रिसीव कर सकते हो, यहाँ से ही आप उसको डिस्कनेक्ट भी कर सकते हो। इसका एक और फंक्शन ये है कि इसको आप डबल टैप करते हो तो आपका जो कॉलर लिस्ट में जो लास्ट कॉल होगा उसको ये रिकॉल कर देगा, जो थोड़ा मेरे को लगा कि गिमिक है बट फंक्शनल बटन है, आप यूज़ कर सकते हो। अगर आप ड्राइव कर रहे हो तो आपको किसी को कॉल करना हो जिसका जस्ट कॉल ख़त्म हुआ है तो आप इससे डबल प्रेस करके कर सकते हो। इसके साथ यहाँ पे कहीं पे भी फॉरवर्ड बैकवर्ड का बटन नहीं है। सो फॉरवर्ड बैकवर्ड कैसे होता है मैं आपको बता दूँ। इसको आप अगर प्लस बटन को लॉन्ग प्रेस कर पाओगे तो आपका ट्रैक फॉरवर्ड हो जाएगा और माइनस बटन को लॉन्ग प्रेस कर रहे हो तो आपका ट्रैक बैकवर्ड चला जाएगा। तो गाने चेंज करने के लिए भी यहाँ पे फंक्शन दिया हुआ है। ये काफ़ी हैंड्स फ्री में ये वाली रेंज में नहीं होता है, सो ग्लैड इन लोगों ने ये रखा हुआ है। ये था मेरा मिवी के कॉलर क्लासिक का unboxing एंड review. फ्रैंकली मेरे को ये थोड़े बेस हैवी लगे कंपेयर टू बहुत सारे ईयरफोन जो मार्केट में अवेलेबल है, बट ये काफ़ी अच्छे ईयरफोन है। अगर आप थाउजेंड रुपये के प्राइस टैग में कोई भी वायरलेस हैंड्स फ्री ढूंढ रहे हो तो इसके ऑप्शन में आपको बहुत सारे चीप ब्रांड मिलेंगे जिसका कोई वारंटी गारंटी वो लोग देते हैं, पर ऐसा यूज़ करने में नहीं मज़ा आती। उसके कंपेयर में ये काफ़ी अच्छे रहे मेरे लिए। मैंने ऑलरेडी वन प्लस के बुलेट यूज़ कर लिए हैं, मेरे पास जे बी एल भी पहले थे तो वो सब यूज़ कर चुका हूँ। उसके सामने ऐसा कंपैरिजन नहीं बोल सकते, बट हज़ार रुपये में ये काफ़ी वर्दी कॉम्पिटिटर है उनका। और उसका उन सबसे इसमें एक प्लस पॉइंट है कि आप अगर तीस घंटे तीस मिनट चार्ज कर लो तो इसकी बैटरी आराम से चौबीस घंटा चलती है। और ये मैंने खुद टेस्ट नहीं किया है, पर फ्लाइंग बिस के एक व्लॉग में उन्होंने खुद टेस्ट किया है, तो आप देख सकते हो यहाँ पे कहीं पे आई बटन में आपको वीडियो मिल जाएगा। सो ये था मेरा कंक्लूज़न, फाइनल वर्डिक्ट। आप डेफिनेटली इसको आंख बंद करके ख़रीद सकते हो। इसको ख़रीदने के दो तरीके हैं, मिवी के वेबसाइट और फ्लिपकार्ट पे से ले सकते हो। दोनों का लिंक मैंने नीचे दे रख दे के रखा है डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हो। So see you, tata, next blog में मिलते हैं। और हाँ, लास्ट यहाँ तक अगर आपने देख लिया है तो ये मैंने जो सेटअप किया है अभी, red and blue light, accent light, ये जो फेस पे देख रहे हो, ये लाइट मैंने खुद बनाई है। तो ये कैसे बनाई है उसके लिए अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, तो सो स्टे ट्यून।